सबने मेरी राम राम। और आज मैं बना रही हूँ suji ka halwa. और वीडियो ने पूरी देखियो, पसंद आवे तो मेरे चैनल ने subscribe कर लियो और एक कमेंट करके ज़रूर बताइयो मेरा बनाया हुआ हलवा कैसा लग गया। और ये suji ka halwa बना रही हूँ आज मैं। और suji ka halwa बिल्कुल टेस्टी हलवा बनेगा, दानेदार बारीक वाली मैं सूजी का बनाऊंगी। सबसे पहले मैंने एक कप इसमें सूजी डाली है और थोड़ी सी मैं इसने अच्छे से भून ले हूँ। थोड़ी सी भुन गई है। अब इसमें मैं घी डालूँगी। घी डाल रही हूँ मैं मीडियम, ज़्यादा नहीं डाल रही मैं। अगर कम लगेगा तो मैं बाद में डाल लूँगी, बाकी कम नहीं रहेगा, मीडियम रहेगा घी इसमें, ज़्यादा घी का भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसने मैं अच्छे से भून ले हूँ मैं। और इसमें अब डाल लूँगी मैं थोड़ी सी किशमिश। किशमिश मैं पहले डाल लिया करूँ, वो थोड़ी सी अच्छे से फूल जाएंगी। और दो इलायची मैंने डाल दी है इसमें। और अब इसने मैं अच्छे से भून लूँगी। एक कप मैंने सूजी ली थी और उसी कप से मैं दो कप पानी लेऊँगी। और पानी मैंने अच्छे से उबलना रख रखा है। पानी मेरा उबल के हो गया है तैयार। और अब मैं इसमें पानी डालूँगी। मैं अब पानी डालने के बाद में मैं इसने अच्छे से भूनूंगी। और अब मैं इसकी आंच गैस की कर ले हूँ धीमी। और थोड़ा सा अब इसमें मैं डालूँगी कलर, ज़्यादा नहीं, हल्का ही डाला है, बिल्कुल थोड़ा ही। तो अब ये अच्छे से मैं इसने भून लूँगी जब तक इसका कलर थोड़ा ब्राउन नहीं हो जाता, जब तक मैं इसने भूनूंगी अच्छे से। इसका कलर देखो ब्राउन होने लग गया है और भुन के ने अब तैयार होने वाला है। अभी तैयार नहीं होया है। अब इसमें मैं थोड़ी सी धीमी आंच के ऊपर है मैं चीनी डालूंगी। चीनी थोड़ी मीडियम रखूंगी, ज़्यादा चीनी का अच्छा नहीं लगेगा हलवा। तो चीनी डाल दी है मैंने इसमें और धीमी आंच है बिल्कुल। अब इसने मैं तीन चार मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी जब तक ये घी छोड़ देगा। और जब तक ये घी नहीं छोड़ेगा जब तक मैं इसने हिलाती रहूँगी, क्यों नीचे लग जाएगा अगर नहीं हिलाऊंगी तो। और ये देखो अब टाइट होने लग गया है और साथ में घी छोड़ने लग गया है। अब इसने बन के न बिल्कुल अब ये तैयार हो गया है मेरा हलवा, एकदम परफेक्ट हलवा बनया है, दानेदार। और अब ये देखो मैं इसने अब प्लेट में डाल रही हूँ हलवे ने। बहुत टेस्टी हलवा बन के न तैयार होया है मेरा।
अब इसने मैं एक प्लेट में निकाल ले हूँ सारे ने। ये देखो कितना दानेदार हलवा बन के न तैयार होया है। बारीक वाली सूजी का बनाया है, मोटे वाली सूजी का हलवा में उतना टेस्ट नहीं आवे। बाकी बना मैं मोटी का भी ले हूँ, पर बारीक वाली सूजी का ज़्यादा टेस्टी बना है हलवा। ये मैंने सारा हलवा अब निकाल लिया है प्लेट में। और अब इसके ऊपर मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दूँ हूँ। किशमिश मैंने पहले डाल दी थी, तो अब थोड़े से पिस्ता और काजू तोड़ रखे हैं मैंने और बादाम डाले हैं। और ये देखो मेरी प्लेट बन के न तैयार हो गई है। ये है अपने हरियाणा का देसी खाना।